हेलो, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, एक बार फिर स्वागत है mr singh channel and I hope बिल्कुल बढ़िया होगे। सो आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट कंट्रीज़ की जो कि Indians के लिए open है। बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारी क्वेरीज आने के बाद बताया जा रहा है कि कुछ कंट्रीज़ open हो चुकी हैं इंडियन ट्रैवलर के लिए एंड बहुत ज़्यादा इंडियन ट्रैवलर्स हैं वो वेट कर रहे हैं एक travel history बनाने के लिए। covid time के अंदर बहुत टाइम आपने घर पे बैठ कर गुजारा कर लिया, बट आप चाहते हो कि हम यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर घूम घूम सकें, Canada जा सकें या Schengen Visa ले सकें या UK वीज़ा ले सकें। तो इन कंट्रीज़ का वीज़ा लेने के लिए सबसे पहले आप सभी को मालूम है कि आपके पास एक अच्छी travel history होनी चाहिए, एक अच्छी प्रोफाइल होनी चाहिए। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता देना चाहता हूं कि कुछ कंट्रीज़ open हैं, अगर आप उनको travel करेंगे तो आपकी एक travel history बनेगी, then आप ईजिली नेक्स्ट ईयर आप Schengen visa, UK visa, Canada visa easily apply कर सकते हैं। क्योंकि अभी समर के अंदर सब कुछ open हो रहा है, बट हो सकता है कि विंटर के अंदर ये दोबारा बंद कर दिया जाए। Europe की कंट्रीज विंटर के अंदर दोबारा बंद होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। ये माइंड में रख लीजिए। अगर आप travel history बनाना चाहते हैं तो अभी बना लीजिए, क्योंकि ये टाइम काफ़ी अच्छा रहेगा। कि पहली कंट्री जो रहेगी आपके लिए Russia. Russia और इंडिया के जो लाइक हम बात करें फ्रेंडशिप बहुत ही अच्छी है। Russia आपको फ्रेश पासपोर्ट के ऊपर भी आपको वीज़ा प्रोवाइड करता है। अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी है तो आप Russia फ्रेश पासपोर्ट के ऊपर भी अपना वीज़ा ले सकते हैं एंड travel कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी डेस्टिनेशन रहेगी एंड बहुत ही सुंदर डेस्टिनेशन है Indians के लिए। और अगर आप यहाँ पर घूमना चाहते हैं तो मोस्ट welcome. किसी तरह की हेल्प चाहिए Russia tourist visa के रिगार्डिंग, आप बिल्कुल कमेंट कीजिए, आपको प्रॉपर वे से गाइडेंस जो है मिलेगी। सेकंड हम बात करते हैं Turkey. Turkey भी ऑलरेडी open हो चुका है Indians के लिए। अगर आप Turkey का वीज़ा लेना चाहते हैं तो बहुत ईजी वे, वे रहेगा आपके लिए। Russia एंड Turkey आप दोनों घूमिए, बहुत ही अच्छा रहेगा, बहुत ही अच्छी डेस्टिनेशन है घूमने के लिए और travel history बनाने के लिए दोनों ही बहुत अच्छी हैं और इनकी स्टिकर की वैल्यू भी काफ़ी अच्छी है। तो आपके लिए अगर दोनों कंट्री घूम लेते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। थर्ड हम बात करते हैं यूक्रेन। काफ़ी बच्चे जो हैं यूक्रेन जाना चाहते हैं और काफ़ी स्टूडेंट्स भी हैं जो स्टडी वीज़ा पर जाना चाहते हैं और टूरिज्म पर्पस के लिए भी वहाँ पर travel करना चाहते हैं। तो यूक्रेन भी open है Indians के लिए। अगर आप स्टडी वीज़ा, वर्क वीज़ा और tourist visa अप्लाई करना चाहते हैं तो यूक्रेन आपके लिए भी अच्छी ऑप्शन रहेगी और आप अप्लाई कर सकते हैं। और अगर स्टूडेंट की बात करें तो वो मेरी पुरानी वीडियोस देख लें यूक्रेन के लिए, तो वो उनके लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। Then UK already सबके लिए open हो चुका है, चाहे वो स्टडी वीज़ा है, चाहे वो वर्क वीज़ा है, चाहे वो आपका टूरिज्म वीज़ा है, चाहे वो आप फैमिली वीज़ा है। तो आप किसी भी कैटेगरी के अंदर UK का वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा रहेगा। और अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी है तो आप इन कंट्रीज़ के अंदर travel कर सकते हैं। बट मैं फ्रेश पासपोर्ट होल्डर को बता दूं, UK का वीज़ा मत अप्लाई कीजिए क्योंकि आपको वीज़ा नहीं मिलेगा, रिजेक्शन आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। फ्रेश पासपोर्ट होल्डर अभी इस covid time के अंदर सिर्फ आप Russia का travel कर लीजिए, Turkey अप्लाई कर लीजिए, यूक्रेन अप्लाई कर लीजिए। सर्बिया भी आप कुछ हालात तक अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके पास अच्छी जॉब है, अच्छा बैंक स्टेटमेंट है, अच्छी आपकी लाइक आईटीआर भरी हुई है, तो आप सर्बिया भी travel कर सकते हैं। मेरी लास्ट वीडियो देख लीजिए, मैंने सर्बिया के लिए ए टू जेड इन्फॉर्मेशन जो है आपको प्रोवाइड की हुई है। अब हम बात करते हैं वियतनाम। वियतनाम ने फर्स्ट ऑफ जुलाई से अपना टूरिज्म स्टार्ट कर दिया है। अगर आप वियतनाम के अंदर travel करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आप वियतनाम को भी चूज़ कर सकते हैं। अगर आपका बजट कम है तो वियतनाम आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि Russia के अंदर भी आपका बजट जो नॉर्मल आपको चाहिए ही चाहिए, राइट। तो अगर हम बात करें आपका यूक्रेन के लिए भी थोड़ा सा बजट चाहिए, तो वियतनाम एक ऐसी डेस्टिनेशन रहेगी जिसके अंदर आप कम बजट के अंदर आप अपना ईजी से ईजी वे से अपना वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। हम बात करते हैं साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका भी 10 जून से अपना टूरिज्म यह जो है स्टार्ट करने जा रहा है। अगर आप साउथ अफ्रीका घूमना चाहते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा लाइक पर्सन इंडियन पर्सन है जो साउथ अफ्रीका जाना चाहते हैं, उनको साउथ अफ्रीका ही डेस्टिनेशन के लिए ही लाइक उनको वीज़ा चाहिए, तो साउथ अफ्रीका 10 जून से स्टार्ट होने जा रहा है, तो बहुत ही अच्छा रहेगा। ये आपके लिए गुड न्यूज़ है। अब हम बात करते हैं बांग्लादेश। कई लाइक Indians हमारे बांग्लादेश भी जाना चाहते हैं, तो बांग्लादेश भी आप टूरिज़्म के लिए जा सकते हैं। आपके लिए काफ़ी अच्छा लाइक अभी टाइम है। अगर नॉर्मल सी अगर आप अपनी travel history बनाना चाहते हैं Europe के लिए, UK के लिए, Canada के लिए, तो ये बहुत ही अच्छा टाइम रहेगा। क्योंकि देखिए नेक्स्ट ईयर अगर आप यही प्लान नेक्स्ट ईयर करेंगे तो आप एक साल और ज़्यादा लेट हो जाएंगे। तो इसीलिए कहा जा रहा है कि इसीलिए मैं आपको थोड़ा सा गाइडेंस प्रोवाइड कर रहा हूँ कि अगर आपने आपका मोटिव ही है सिर्फ Europe के अंदर जाना या UK जाना या Canada जाना, ठीक है, तो आप इस ईयर इस ईयर को covid time के अंदर आप यूटिलाइज कीजिए सिर्फ travel history बनाने के लिए, ताकि आप नेक्स्ट ईयर एक अच्छी travel history लेकर एक अच्छी कंट्री के अंदर travel कर पाएँ। अगर आपका जर्मन, फ्रांस, इटली जाना भी चाहते हैं तो Schengen visa भी आप इजीली से आप नेक्स्ट ईयर ले सकते हैं। तो आपके लिए बहुत ही अच्छा वे रहेगा। अभी से ही अपना एक प्लान बनाना शुरू कर दीजिए ताकि आपके कोई भी प्रॉब्लम ना आए नेक्स्ट ईयर। अब हम बात करते हैं बेलारूस। तो बेलारूस भी आपके लिए काफ़ी अच्छी डेस्टिनेशन मानी जाती है Indians के लिए, बहुत ही सुंदर जो है डेस्टिनेशन है। अगर आप अपना वर्क जो tourist visa लेकर जाते हैं, आप उसको वर्क वीज़ा के अंदर भी कन्वर्ट कर सकते हैं, तो बहुत ही अच्छा चांस रहेगा बेलारूस के लिए भी। तो बेलारूस भी अपना टूरिज्म स्टार्ट कर चुका है। अगर आप travel करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और इन कंट्रीज़ के अंदर मैं बता देना चाहता हूँ कि आपको कोविड सर्टिफिकेट बनवाने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ आपके पास 48 our to 72 hours valid आपके पास कोविड नाइन्टीन covid nineteen का आपको आ, पास आ, जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए, रिपोर्ट होनी चाहिए, नेगेटिव रिपोर्ट होनी चाहिए। तो इन नॉर्मल सी चीज़ों से आप अपनी एक travel history बना सकते हैं। अगर किसी तरह की कोई भी हेल्प चाहिए, किसी तरह की कोई भी क्वेश्चन हो आपका, कोई भी क्वेरीज हो आपकी, तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट कर दीजिए। आपके लिए ऐसे ही इन्फॉर्मेशन लेकर आता रहूँगा। और आप जहाँ पर भी हैं सेफ रहें एंड मेरी दुआ है कि आप अच्छे रहें एंड आपकी सेहत अच्छी रहे। तो अगर किसी तरह की कोई और क्वेरी चाहिए कमेंट कर दीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगी एज सुन एज पॉसिबल। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।